नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप लोगों का Sameer Pathshala में। दोस्तों आज की हमारी इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं ट्वेंटीथ सेंचुरी की एक कन्फेशनल पोएट को, जिनका नाम है Kamala Das. इस वीडियो में दोस्तों हम इनकी biography और इनके Works को दोस्तों डिस्कस करेंगे। मैं कोशिश करूंगा इस वीडियो के बाद आपको Kamala Das की biography पढ़ने की जरूरत ना पड़े, तो सारी की सारी चीजें जो बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक की हैं वो इस वीडियो में मैं आपको देने की कोशिश करूंगा और कोशिश करूंगा कि कोई भी चीज ना छूटे। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज की हमारी वीडियो को। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको इसकी बेसिक इंफॉर्मेशन बता देता हूं कि Kamala Das कहां पर बॉर्न हुई थी या फिर इनके फैमिली में कौन-कौन लोग थे, ये सारी इंफॉर्मेशन मैं आपको दूंगा। सबसे पहले बर्थ की बात करते हैं दोस्तों। Kamala Das का जो जन्म हुआ था वो थर्टी फर्स्ट मार्च 1934 को हुआ था। 1934 में दोस्तों Kamala Das का जन्म हुआ था। यहां पर देखिए PGT या फिर NET एग्जामिनेशन जो आपके होते हैं उसमें ईयर जो होती है बर्थ की ईयर, उस पर ज्यादा ध्यान दिया जाता है। 1934 में इनका जन्म दोस्तों हुआ था। कहां पर हुआ था? मालाबार डिस्ट्रिक्ट में हुआ था जो केरला में है। ठीक है, ये चीजें आपको ध्यान रखनी है। हर एक चीज जो मैं आपको बताऊंगा हो सकता है तो इसका दोस्तों स्क्रीनशॉट ले लेना। वीएम नायर जो इनके पा, पापा का नाम था, इनके फादर का नाम था, वो वीएम नायर था। ठीक है, इनकी मदर जो थी उनका नाम है बालामणि अम्मा, ये इनकी मम्मी का नाम है। और इनके ऑक्यूपेशन की बात करूं तो मैं दोस्तों ये ट्वेंटीथ सेंचुरी की कन्फेशनल पोएट हैं। ये साथ में नॉवलिस्ट भी हैं, शॉर्ट स्टोरी भी ये लिखा करती थी। दोस्तों यहां पर जो एग्जाम में क्वेश्चन बनता है वो ये बनता है कि Kamala Das कहां से बिलोंग करती थी, कौन सी सेंचुरी से बिलोंग करती थी, तो आपको बताना है दोस्तों ये ट्वेंटिएथ सेंचुरी से दोस्तों बिलोंग करती थी। या फिर आपसे एग्जाम में ये पूछा जाता है कि चार ऑप्शन दे दिए जाते हैं कि इनमें से कौन सी कन्फेशनल पोएट है, तो आपको दोस्तों उसमें Kamala Das का आंसर देना है। तो दो क्वेश्चन इस से बन जाते हैं, आप लोगों को ये ध्यान रखना है। इसके अलावा दोस्तों इनके स्पाउस की बात करें तो के माधवा दास जो थे इनके हस्बैंड का नाम था। इनकी डेथ की बात करें तो दोस्तों देखिए यहां पर इनका जन्म भी जो हुआ था वो थर्टी फर्स्ट को हुआ था और इनकी डेथ भी जो हुई थी वो थर्टी फर्स्ट को ही हुई थी। मार्च में इनका जन्म हुआ था और थर्टी फर्स्ट मई को इनकी डेथ हो गई थी। सिर्फ और दोस्तों ईयर अलग है, 2009 में इनकी डेथ हुई थी। तो ये चीजें आपको ध्यान रखनी है। और कहां पर डेथ हुई थी? इनकी हॉस्पिटल में हुई थी, पुणे के एक हॉस्पिटल था वो। ये थी दोस्तों इनके बारे में बेसिक जानकारी। अब बढ़ते हैं हम आगे। इनके पिता जो Kamala Das हैं, इनके पिता का नाम क्या था दोस्तों? वीएम नायर था। और ये क्या थे दोस्तों? एक मैनेजिंग एडिटर थे। किसमें? मातृभूमि एक न्यूज़पेपर था। मातृभूमि जो है दोस्तों ये एक न्यूज़पेपर का नाम है जो मलयालम लैंग्वेज में ही दोस्तों छापा जाता था। मलयालम डेली मातृभूमि न्यूज़पेपर इसका नाम था। इनकी मदर जो थी जिसका नाम था दोस्तों नालापट्ट बालामणि अम्मा। ठीक है, ये क्या थी दोस्तों? एक बहुत ही प्रसिद्ध जो थी मलयाली पोएटेस थी।
आगे बढ़ते हैं, इनका जो प्यार था पोएट्री के लिए, मतलब जो Kamala Das थी वो किससे इन्फ्लुएंस हुई थी, वो अपने एक ग्रेट अंकल से इन्फ्लुएंस हुई थी जिनका नाम था नालापट्ट नारायणा मेनन। ये दोस्तों इनका नाम है जिनसे ये इन्फ्लुएंस हुई थी Kamala Das. इसके बाद दोस्तों 15 साल की उम्र तक जो Kamala Das हैं उनकी एजुकेशन को प्राइवेटली कराया गया था। लेकिन दोस्तों 15 साल की उम्र में ही, जो कि एक बहुत ही छोटी उम्र मानी जाती है, 15 साल की उम्र में ही इनकी शादी कर दी गई थी। देखिए यहां पर दो क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं कि Kamala Das की जो शादी हुई थी वो कितनी उम्र में हुई थी, 15 साल की उम्र में हुई थी। या फिर क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा के पूछा जा सकता है कि Kamala Das की जो शादी हुई थी वो किस ईयर में हुई थी, तो 1949 में दोस्तों Kamala Das की शादी हुई थी जब वो सिर्फ और सिर्फ 15 साल की थी। बढ़ते हैं आगे। She was married to Madhava Das. देखिए यहां पर के माधवा दास है, मैं आपको पीछे बता चुका हूं के माधवा दास उनका नाम था। इनके हस्बैंड का नाम के माधवा दास है। अगर इनके हस्बैंड का नाम आपसे पूछा जाता है तो आपको के माधवा दास देना है, जो कि एक एम्प्लॉय थे, कहां पर, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया में एम्प्लॉय थे। बढ़ते हैं दोस्तों आगे। Her pen name was Madhavikutty. She was also known by her pen name. देखिए दोस्तों, जब जो Kamala Das थी इनका नाम Kamala Das कब पड़ा, देखिए इन्हें अपनी लाइफ में, जो Kamala Das की लाइफ थी, इन्हें पूरी लाइफ में तीन नामों से जाना जाता था। पंद्रह साल से पहले, जब ये पंद्रह साल से पहले की थी, मतलब इनकी शादी नहीं हुई थी, तो उनको दोस्तों माधवी कुट्टी के नाम से जाना जाता था। ये इनका पेन नेम है माधवी कुट्टी, ठीक है। और यहां पर दोस्तों जब इनकी शादी हो गई थी पंद्रह साल की उम्र में, तो इनके हस्बैंड का नाम जो था के माधवा दास था, तो इसी वजह से दोस्तों इनका शादी के बाद नाम Kamala Das पड़ा, जिस नाम से हम इन्हें जानते हैं। अभी एक नाम और ऐसा है जो हमें जानना बाकी है, दो नाम आपको पता चल गए। अगर आपसे Kamala Das के पेन नेम के बारे में पूछा जाए तो दोस्तों आपको ये उनका नाम बताना है, ठीक है। बढ़ते हैं दोस्तों आगे। She became the first Indian woman writing in English who openly talks about women sexual desires. देखिए दोस्तों, Kamala Das एक पहली भारतीय ऐसी महिला थी जो इंग्लिश में लिखा करती थी और जिन्होंने इंग्लिश में लिखते हुए ओपनली, मतलब खुल के बात की थी, किसके बारे में, जो औरतों की सेक्सुअल डिजायर्स होती हैं उनके बारे में बात की थी। इसीलिए दोस्तों इन्हें कन्फेशनल पोएट भी कहा जाता है। Poetry does not sell in this country. यहां पर दोस्तों जो दिस है ये ये इंडिया के लिए कहा गया है। ये स्टेटमेंट Kamala Das का दिया गया है और बहुत ही अच्छा और इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है कि poetry does not sell in this country. ये किसने कहा है? Kamala Das ने कहा है। आई होप यहां तक की सारी इंफॉर्मेशन जो Kamala Das के बारे में मैंने आपको दी है आपको समझ में आ रही है। दोस्तों जो भी इंफॉर्मेशन आपको इंपॉर्टेंट लगे उसको आप नोट डाउन कर लेना या फिर स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है। बढ़ते हैं आगे।
अब बात करते हैं इनके Works की। जो Kamala Das की biography है वो ज्यादा बड़ी नहीं है दोस्तों, इनके Works के से बहुत ज्यादा क्वेश्चन हमसे पूछे जाते हैं। दोस्तों Kamala Das ने कई इंपॉर्टेंट पोएट्री कलेक्शन लिखे। पोएट्री कलेक्शंस में सबसे पहला उनका पोएट्री कलेक्शन है समर इन कलकत्ता, जो आया था दोस्तों 1965 में। 1965 में इनका फर्स्ट पोएट्री कलेक्शन आया था जिसका नाम है समर इन कलकत्ता। ये एक पोएट्री कलेक्शन है दोस्तों। इसके अंदर Kamala Das के पोएट्री कलेक्शन के अंदर 50 पोएम्स हैं। तो क्वेश्चन ये बन सकता है कि Kamala Das का जो फर्स्ट पोएट्री कलेक्शन है उसका नाम क्या है, पहला क्वेश्चन, तो आपको आंसर देना है समर इन कलकत्ता, ठीक है। या फिर दूसरा क्वेश्चन इस तरह से बन सकता है कि summer in Calcutta is written by Kamala Das when it came, तो दोस्तों आपको 1965 इसका आंसर देना है। या फिर ये कितनी पोएम्स कंटेन करता है, तो आपको दोस्तों 50 पोएम्स इसका आंसर देना है, ठीक है। इस पोएट्री कलेक्शन के अंदर हमें क्या देखने के लिए मिलता है दोस्तों, बैटरियल मतलब कि धोखाधड़ी जो चीजें होती हैं वो देखने के लिए मिलती हैं। एक क्वेश्चन इसमें इस तरह का और बन सकता है कि समर इन कलकत्ता जो Kamala Das ने लिखा है उसके अंदर 50 पोएम्स हैं और जो 50 पोएम्स हैं उनमें सबसे पहली पोएम कौन सी है, तो आपको दोस्तों बताना है द डांस ऑफ यूनक। ये आपको दोस्तों बताना है। इस अगर इस शब्द का आपको मतलब नहीं पता है तो मैं आपको बता देता हूं, इसका मतलब होता है दोस्तों किन्नर लोग, ठीक है। तो द तो तो द डांस ऑफ यूनिक जो है दोस्तों इसका फर्स्ट पोएम थी इस कलेक्शन की। यहां पर मैंने कुछ फेमस पोएम्स के दोस्तों नाम आपको दिए हैं, जैसे कि my grandmother's house, a relationship, farewells to Bombay, a hot noon in Malabar, an introduction. देखिए दोस्तों ये काफी अच्छी पोएम्स हैं और जो An Introduction है ये तो बहुत ही ज्यादा अच्छी पोएम है दोस्तों, इससे बार बार एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। यहां पर मैंने एंड मोर लिखा हुआ है, तो 50 पोएम्स में से जो भी आपको इंपॉर्टेंट लगती है तो आप उसको जरूर पढ़ लें। बढ़ते हैं दोस्तों आगे। अब बात करते हैं दोस्तों इनके सेकंड पोएट्री कलेक्शन की। जो इनका सेकंड पोएट्री कलेक्शन है वो है The Descendants. ये आया था दोस्तों 1967 में। ये इनका दोस्तों सेकंड पोएट्री कलेक्शन है। इसके अंदर दोस्तों Kamala Das ने 23 पोएम्स को इंक्लूड किया है और इसकी जो थीम है वो सेक्सुअल लव एंड डेथ है दोस्तों। इसमें से फेमस पोएम्स मैंने आपके लिए निकाल दी हैं दोस्तों, जैसे कि द इनविटेशन. द इनविटेशन से कभी-कभी ये पूछ लिया जाता है कि द इनविटेशन जो Kamala Das के द्वारा लिखी गई एक पोएम है उसको इन्होंने किस फॉर्म में लिखा है, तो दोस्तों ये आपको बताना है डायलॉग फॉर्म में इसको लिखा है। इसके अलावा दोस्तों a request, composition, the dissidents और बहुत सारी ऐसी पोएम्स इसके अंदर हो सकती हैं जो भी आपको अच्छी लगे कि हमें इन्हें पढ़ना चाहिए, आपको वो जरूर पढ़नी है। और आगे चलकर मैं कुछ वीडियोस में इनके Works की डिटेल भी लेके आऊंगा, मतलब कि मैं आपको वन बाय वन पोएम्स को भी दोस्तों पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो बढ़ते हैं आगे इनके थर्ड पोएट्री कलेक्शन की तरफ। दोस्तों इनका थर्ड पोएट्री कलेक्शन है the old play house and other poems. ये जो पोएट्री कलेक्शन है 1973 में दोस्तों आया था। 1973 में ये पोएट्री कलेक्शन आया था, Kamala Das का लिख, द्वारा लिखा गया। ये बहुत ही अच्छा और इंपॉर्टेंट पोएट्री कलेक्शन है दोस्तों। इस पोएट्री कलेक्शन के अंदर Kamala Das ने 33 पोएम्स को दोस्तों इंक्लूड किया है। और जानने वाली बात यह है दोस्तों, Kamala Das ने 14 पोएम्स, यहां पर देखिए 14 पोएम्स जो हैं वो अपने समर इन कलकत्ता से उठाई हैं, जो इनका पहला पोएट्री कलेक्शन था जो कब आया था दोस्तों 1965 में, उससे उठाई हैं। और 6 पोएम्स जो उठाई हैं अपने सेकंड पोएट्री कलेक्शन से उठाई हैं, जो है द कब आया था दोस्तों 1967 में आया था। जो रेस्ट है मतलब कि कितनी पोएम्स बची दोस्तों, 13 पोएम्स बची। ये 13 पोएम्स जो हैं वो इस पोएट्री कलेक्शन के अंदर न्यू हैं। तो क्वेश्चंस जो बनते हैं दोस्तों इन पोएट्री कलेक्शंस के अंदर जितने भी पोएम हैं उनसे ही बनते हैं, या फिर पोएट्री कलेक्शंस की डिटेल जो मैंने आपको दी है उनसे क्वेश्चंस बनते हैं। बढ़ते हैं आगे, My Story. देखिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट वर्क है इनका My Story, जो कि एक ऑटोबायोग्राफिकल दोस्तों वर्क है, जो इंग्लिश में दोस्तों लाया गया था 1976 में। 1976 में दोस्तों इसे इंग्लिश में लिखा गया था Kamala Das के द्वारा। ये एक ऑटोबायोग्राफिकल वर्क है दोस्तों, Kamala Das के द्वारा लिखा गया। दोस्तों इसको ओरिजिनली किस में पब्लिश किया गया था, मलयालम लैंग्वेज के अंदर ही पब्लिश किया गया था, जिसका नाम था दोस्तों एंटे काथा, ठीक है। तो आपसे एग्जाम में ये पूछ लिया जाता है My Story जो Kamala Das के द्वारा लिखी गई है उसको इंग्लिश में कब ट्रांसलेट किया गया था, तो दोस्तों 1976 इसका आंसर आपको देना है। ये एक ऑटोबायोग्राफिकल वर्क है और ये ओरिजिनली पब्लिश किस लैंग्वेज में हुई थी, तो मलयालम में हुई थी। और जो मलयालम में हुई थी तो उसका जो टाइटल था वो क्या था, तो दोस्तों एंटे काथा आपको दोस्तों इसका आंसर देना है। ये इसके बाद दोस्तों 14 यानी कि 14 इंटरनेशनल लैंग्वेज के अंदर दोस्तों इसे ट्रांसलेट किया गया था। ये हिंदी में भी है दोस्तों, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्क है Kamala Das का, ये आपको दोस्तों ध्यान रखना है। बढ़ते हैं दोस्तों आगे, Kamala Das ने कुछ फेमस नॉवेल्स भी लिखे दोस्तों, जिसका नाम है मैनस, जो आया था दोस्तों 1975 में, या फिर दूसरा इनका है अल्फाबेट ऑफ लस्ट, ये आया था दोस्तों 1970। ये दोनों बहुत ही अच्छे और इंपॉर्टेंट वर्क हैं इनके, ये चीजें आपको याद रखनी है। देखिए दोस्तों, जो Kamala Das की शादी हुई थी वो उन्नीस सौ उनचास में हुई थी, किसके साथ, के माधवा दास के साथ हुई थी, जो एम्प्लॉय थे किसके, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के एम्प्लॉय थे। और ये के माधवा दास जो हैं दोस्तों 1992 में इनकी डेथ हो गई थी, ठीक। अब इनकी डेथ होने के बाद दोस्तों Kamala Das को एक प्यार हो गया था, किससे, एक मुस्लिम लड़के से प्यार हो गया था, वो मैं आगे चल के आपको बताऊंगा उसकी हिस्ट्री थोड़ी सी।
Only the soul know knows how to sing 1996 is another poetry collection which has 153 poems. देखिए दोस्तों, उन तीनों कलेक्शन के अंदर तो मैंने आपको चीजें क्या क्या थी वो बता दिया था, लेकिन ये चौथा पोएट्री कलेक्शन है जो Kamala Das ने लिखा था, जो लिखा था दोस्तों उन्नीस सौ छियानवे में, 1996 में इस पोएट्री कलेक्शन को लिखा था, जिसका नाम है only the soul knows how to sing. ये जो पोएट्री कलेक्शन है इसके अंदर दोस्तों 153 पोएम्स हैं Kamala Das की। बढ़ते हैं आगे। She accepted Islam at the age of 65 on 16 December 1999। देखिए दोस्तों, Kamala Das के हस्बैंड जो थे उनका नाम के माधवा दास था और उनकी डेथ जो हो गई थी वो 1992 में हो गई थी। मैंने पिछले ही स्लाइड पे आपको बताया है। इनके मरने के बाद दोस्तों एक मुस्लिम लड़के से इन्हें प्यार हो गया था। उसने इनसे कहा था कि यदि तुम मुझसे शादी करना चाहती हो या मेरे साथ रहना चाहती हो तो तुम्हें इस्लाम जो है एक्सेप्ट करना पड़ेगा। तो दोस्तों Kamala Das ने 16 दिसंबर 1999 में इस्लाम को एक्सेप्ट कर लिया था और इस्लाम को एक्सेप्ट करने के बाद इनका नाम कमला शुराया दोस्तों पड़ गया था। इन्होंने अपना नाम लिखा था कमला शुराया। तो दोस्तों Kamala Das के तीन नाम थे, पहला माधवी कुट्टी, दूसरा Kamala Das और तीसरा कमला शुराया। ठीक है, जो माधवी कुट्टी था इनका बचपन से ही नाम था, इनका पेन नेम भी माधवी कुट्टी था। और Kamala Das जो था दोस्तों इनकी शादी के बाद पड़ा, और जो कमला शुराया है ये इनका इस्लाम धर्म कबूल करने के बाद दोस्तों ये नाम पड़ा था। फिर जब उस बंदे ने मैं, शादी के लिए बोला कि तुम इस्लाम कबूल करोगी मैं तुमसे तभी शादी करूंगा, तो इन्होंने दोस्तों इस्लाम कबूल कर लिया, लेकिन उस बंदे ने इनसे कभी भी शादी नहीं की, उसके बाद इन्हें छोड़ दिया। ये दोस्तों Kamala Das के तीन बच्चे थे, तीन बेटे थे। ये फिर से हिंदू बनना चाहती थी, लेकिन इनके बेटे ने मना कर दिया कि यदि आप फिर से हिंदू बनना चाहती हो तो लोग आपको ट्रोल करेंगे, वो आपके गलत गलत कमेंट करेंगे कि इन्होंने धर्म बदलने को एक मजाक समझा हुआ है। तो ये वापस से हिंदू बनना चाहती थी, लेकिन ये फिर कभी हिंदू नहीं बन पाई। तो इनकी जो डेथ हुई थी एज ए मुस्लिम ही हुई थी, उस बंदे ने इनको धोखा दे दिया था। इन्होंने द हिंदू के इंटरव्यू में भी कहा है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है दोस्तों, I fell in love with a Muslim man after my husband that. देखिए यहां पर इन्होंने साफ साफ कहा था इंटरव्यू में कि मैं अपने हस्बैंड की डेथ के बाद एक मुस्लिम लड़के के प्यार में पड़ गई थी। He was kind and genius in the beginning but I now feel one should not change one's religion. ये कहती हैं कि वो स्टार्टिंग में तो बहुत ही अच्छा था, लेकिन बाद में मुझे रियलाइज हुआ जब उसने मुझे धोखा दे दिया कि किसी भी इंसान को अपना धर्म चेंज नहीं करना चाहिए। ठीक है, तो ये Kamala Das की बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है, एग्जाम में पूछ ली जाती हैं। और Kamala Das को 2009 में दोस्तों द टाइम्स ने the mother of modern English Indian poetry भी कहा था। ये चीज बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसे नोट करके रखना दोस्तों।
थर्टी फर्स्ट मई 2009 को एट द एज ऑफ 75 इनकी डेथ हो गई थी दोस्तों पुणे के एक हॉस्पिटल में। अब दोस्तों बात करते हैं इनके ओनर की या इनके प्राइज की जो एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं या फिर Kamala Das को मिले थे। सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट है केरला साहित्य अकेडमी अवार्ड है दोस्तों, ये इनको मिला था कब? 1969 में दोस्तों मिला था, ठीक है, 1969 में ये मिला था। इसके अलावा दोस्तों दूसरा है साहित्य अकेडमी अवार्ड जो मिला था इनको 1985 में। ये दोनों चीजें दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट हैं, एग्जाम में बार बार पूछी जाती हैं। इसके अलावा दोस्तों 1984 में Kamala Das का नाम नॉमिनेट किया गया था, किस चीज के लिए? नोबेल प्राइज के लिए नॉमिनेट किया गया था। ये हैं दोस्तों इंपॉर्टेंट प्राइज जो Kamala Das को मिले थे। लेकिन इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट प्राइज है दोस्तों जिसको मैं आपको बताना चाहता हूं, वो है एशियन पेन पोएट्री अवार्ड जो मिला था दोस्तों इनको 1964 में। एशियन पेन पोएट्री अवार्ड जो है इनको 1964 में मिला था। अब क्वेश्चन ये आता है कि आपने जब ये मिला था तो यहां पर क्यों नहीं लिखा? तो दोस्तों नेट पे, विकिपीडिया पे जब भी आप इसको पढ़ोगे तो ये 1963 है, लेकिन मैंने कुछ जो ऑथेंटिक बुक मुझे लगती है मैंने उनसे इसको मैच किया तो वहां पर मुझे 1964 मिला, ठीक है। तो मेरे अकॉर्डिंग टू ये 1964 होना चाहिए, आप 1963 लगाना चाहते हैं तो आप इसको मार्क कर सकते हैं, इसमें आपको कोई नहीं रोकने वाला है, ठीक है। तो मेरे अकॉर्डिंग ये 1964 है एशियन पेन पोएट्री अवार्ड जो मिला है Kamala Das को। इनके पॉइंट हैं कुछ जो हमें याद रखने चाहिए दोस्तों, जो Kamala Das का पेन नेम है या फिर इनकी 15 साल की उम्र के पहले जो इनका नाम था वो माधवी कुट्टी था, ठीक है। और उन्नीस सौ उनचास में at the age of 15 she was married to K Madhava Das. K Madhava Das के साथ इनकी मैरिज हुई थी, जो इंपीरियल जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के दोस्तों क्या थे, एम्प्लॉय थे। Kamala Das ने फर्स्ट पोएट्री कलेक्शन लिखा था अपना 1965 में दोस्तों, जिसके अंदर कितनी पोएम्स थी, 50 पोएम्स थी, जिसका नाम था समर इन कलकत्ता, ठीक है। ये पोएट्री कलेक्शन Kamala Das ने लिखा था। दूसरा पोएट्री कलेक्शन था इनका दोस्तों The Descendants, ये इनका सेकंड पोएट्री कलेक्शन है। और देखिए यहां पर एक मिसप्रिंटिंग हुई है, यहां पर ये 1967 है, 1967 है, और विच हैज 23 पोएम्स, जिसके अंदर दोस्तों 23 पोएम्स हैं। तो दोस्तों यहां पर ये 1967 है, इसको आपको 1967 कर लेना है, ठीक है। द थर्ड पोएट्री कलेक्शन जो Kamala Das का है जो 1973 में आया था, the old play house and other poems है, जिसके अंदर दोस्तों कितनी पोएम्स हैं, 33 पोएम्स हैं। जो 33 पोएम में से दोस्तों 14 पोएम्स जो हैं वो इस पोएट्री कलेक्शन से ली गई हैं, समर इन कलकत्ता से। और जो 6 पोएम है दोस्तों वो द डिसिडेंट से ली गई हैं, मिलकर कितनी पोएम हो गई, 20 पोएम हो गई। और 13 जो हैं, जो न्यू है वो कितनी पोएम है दोस्तों, 13 पोएम्स हैं जो Kamala Das ने लिखी हैं। तो आई होप ये सारी इंफॉर्मेशन आपको समझ में आ गई है, ठीक है।
जो भी चीजें मैं आपको बता रहा हूं दोस्तों वो ध्यान रखनी है। इसके अलावा जो माई स्टोरी है इनकी, जो Kamala Das की ऑटोबायोग्राफिकल बुक है दोस्तों, वो 1976 में इंग्लिश में ट्रांसलेट हुई थी। ओरिजिनली ये मलयालम में लिखी गई थी। मलयालम में इसका जो टाइटल था वो एंटे काथा था। ठीक, बढ़ते हैं आगे। She accepted Islam at the age of 65 on sixteen November 16 December 1999 को इन्होंने इस्लाम एक्सेप्ट कर लिया था। ठीक, कुछ और पॉइंट्स है, जैसे Kamala Das ने दोस्तों साहित्य अकेडमी अवार्ड को रिसीव किया था, इनको मिला था ये अवार्ड, केरला साहित्य अकेडमी अवार्ड जो मिला था इनको 1969 में। तो Kamala Das को केरला साहित्य अकेडमी अवार्ड जो मिला था वो 1969 में मिला था। इसके अलावा दोस्तों Kamala Das को साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला था, जो मिला था दोस्तों 1885 में। ठीक, आगे बढ़ते हैं। द इनविटेशन जो इनकी पोयम है दोस्तों वो डायलॉग फॉर्म में लिखी गई है और इनकी डेथ जो हुई थी दोस्तों वो 31 मई 2009 को हुई है, जो एट द एज ऑफ 75 थी। ठीक है, कहां पर? पुणे के एक हॉस्पिटल में इनकी डेथ हुई थी। और इनको दोस्तों जामा मस्जिद का जो ग्रेवयार्ड था वहां पर इनको दफनाया गया था और फुल ओनर के साथ इनको दफनाया गया था दोस्तों। तो ये थी सारी की सारी biography Kamala Das की। आई होप ये आपको समझ में आई होगी दोस्तों। कोई पॉइंट अगर छूट गया है या आपको कुछ भी ऐसा लगता है कि मैंने ऑथेंटिक नहीं बताया है तो आप उसे अपने हिसाब से कर सकते हैं। आई होप ये सारी इंफॉर्मेशन आप लोगों के लिए बेनिफिशियल रही होगी। मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।